नमस्कार दोस्तो, MP Current Affairs के वीडियो में आपका बहुत-बहुत स्वागत है जिसमें हम देखेंगे 26-31 दिसंबर 2019 तक के मदपदिश समसमाईकी के most important question MCQ प्रेक्टिस करने के लिए आप हमारी website बिजिट कर सकते हैं इसकी link आपको description box में दी गई है दोस्तो, आप हमारे मदपदिश के 2019 के सारे current affairs इस page पर देख सकते हैं जो भी upload हैं दोस्तो इसके अलाबा, MPGK-Mobile App पर भी आप MCQ प्रेक्टिस कर पाएंगे इसकी link आपको description box में दी गई है आईए शुरू करते हैं इस वीडियो का first question पीथमपूर में इस्थाप्रत उद्यों को नरंतर जल प्रदाय के लिए कितने करोड रुपए की 90 MLD जल प्रदाय योजना का क्रेयान बन किया गया है ये जो industry area है आपका इंदोर के अंतरगत पीथमपूर में उसमें कितने करोड की लागत की जो है 90 MLD जल प्रदाय योजना संचालत है भै है लगभग 290 करोड रुपए की यानि 290 करोड की इसके अलावा पीथमपूर में 300 करोड से जो है वो 465 हेक्टिया छित में smart integrated industrial park का विकास किया गया है इसमें उद्योगों को भूमी आवंटन किया जा रहा है मद्द प्रदेश में रोजगार मूलक उद्योगों को पोड़सान करने के लिए 199 करोड 50 लागत की लागत से 4 टेक्शल गार्मेंट पार्क जो है बुढ़ी, बरलाई, इंदोर, अचारपुरा, भोपाल, लह, गड़वा, चिंदवाडा, जावरा, रतलाम में इस्थापित किये जा रहे हैं मद्प्रदेश पसुधन बीमा युजना के अंतरगत एक हितिगराई अधिक्तम कितने पसुधन बीमा युजना है उसके अंतरगत एक हितिगराई अधिक्तम अपने 5 पसुधन का बीमा जो है वो करा सकता है पसुपलन मंत्री लाखान सिंग यादब जी ने 22 दिसंबत 2019 को सायर नंदी डारेक्टरी और पसुधन बीमा युजना के पोश्टर का प्रमोचन किया दोस्तों इससे जुड़ा और डिटेल देखते हम पसुपलन मंत्री ने पसुधन बीमा युजना प्रदेश के प्रतेक जिले में लागो की गई है ऐसा पसुपलन मंत्री ने जो है कहा है इसमें पसुपलन मंत्री अपने दुधारू पसुओं के साथ सभी प्रकार के पसुओं का बीमा करा सकेंगे एक इतिग्राई अपने पांच पसुओं का बीमा करा सकेगा भेड़ बकरी, सुकर, यादी स्रेडी में दस पसुओं की एक पसुओं की एक पसुओं काई मानी जाएगी इसमें बीमा प्रीम पर एपिया स्रेडी के पसुओं पालकों को 50-30 अंदान तथा बीपियल और एसी, एस्टी स्रेडी के पसुओं पालकों को 70-30 अंदान राज सरकार द्वारा दिया जाएगा सेस राजी पसुओं पालक द्वारा भुक्तान की जाएगी बीमा प्रीम की अधिक्तम दर एक बरस के लिए 3-30 तथा 3-30 तथा 3-30 देः होगी बीमा निन्तम एक बरस तथा अधिकतम तीन बरस के लिए किया जा सकता है पसुधन बीमा युजना के अंतरगत पारदी जाती मत्पदिश के कितने जलों में अनसुशित जाती में आएगी संपून हमारे मत्पदिस में ऐसे कितने जले होंगे जिसमें पार दी जाती जो है वो ऐसी केटिगरी में आएगी तो ऐसे जले बढ़कर अब हो गया है अभी इसमें पांच नए अभी नए सामिल किये गए हैं पांच जिले जिसमें असोकनगर, अली राजपुर, बढ़वानी, आगरमालवा, नीमच आते हैं उलेकनी हैं कि बरस 1908 में मत्पदिस के मंदसौत जिले की सीमा में परिवतन करके नीमच जिला बनाये गया है इसी तरह गुना से असोकनगर, जाबुआ से अली राजपुर, खरववानी, साजापुर से आगरमालवा बनाये गया था जो इन जिलों में जो है वो पार्धी जो जाती है वो ऐसी केटिगरी में आएगी दूसरे राज के सामान बैक्ती दौारा मद्पदेश की दिब्यांग बैक्ती से साधी की जाती है तो सरकार कितने लाख रुपए पूस्तार रासी दीगी ऐसा कोई भी बैक्ती सामान बैक्ती होगा जो अपने मद्पदेश से दूसरे राज का होगा इसे दो लाख रुपे की जो है वो रासी दी जाएगी शासंद वारा मत्पते सरकार निसक्त विवाय पुष्थान उजना के तहत उसे नगद रासी देकर पुष्थात करती है इसे उजना में 40 पिस्ति या उससे जायदा दिब्यांगता होने पर पातता होती है नए संसोधन क दोसरा राज की सादी राच के बाहर दिब्यांग की उब्यांग से होती है तो यह से जोड़ेगो एक लाख रुपे पुष्थान की रासी जो है वो दी जाएगी दोस्तों इसमें अदि दोनों दिब्यांग है दूसरे राज के दूसरा राज का जो करने वाला dus hier शादी करन वाला वेक्ति है तो वह भी दिब्यांग है तो उसे के वर एक लाख रुपए की जो है वो पुरसा रासी दी जाएगी मद्यपे सरकार द्वारा आपदा प्रवंधन निदी से कितने प्तिसत की प्याज दर पर स्वाह्म सहाता समू को बित्तिय सहबता अपलप्द कराई जाएगी दोस्तो तो यह जो कराई जायगी इसमें यह आंसर आपका निकलके आजाएगा 4 प्तिसत है इसमें 4 प्तिसत δεν है जो है वो की दर से बित्तिय सहायता उपलब कराई जाएगी इसमें स्वहम सहायता समू के आंतर करण की दर जो है वो अभी बरतमान में 24% से घटा कर 12% कर दी गई है जो स्वहम सहायता समू होते हैं उनमें रिल अगर लेता है वो शमू तो 24% बैसे दर लगती है अब घटा कर 12 प्रितिसद कर दी गई है उत्पादक समू का गठन कर विभन योजनाओं की सहस्थाओं से प्राप्दरासी को एक सहिंप्त कोस बना कर जाकर शमू को शून प्रितिसद ब्याज दरपत 30,000 रुपए प्रितिसद के मान से रण और प्लब्द कराया जाएगा दोस्तों मदपदेश के सभी ग्राम पंचयातों के जीपी डीपी ग्राम पंचया डेवलमेंट प्लान तयार कर कौन से पोर्टल पर दरज किये गए हैं जो भी एक्सन प्लान है बरकिंग प्लान है वो प्लान प्लास एक जो है वो पोर्टल है मदपदेशासन का उस पर ग्राम पंचया पिलान जो है वो पोर्टल पर दरज किये गए है मदभ फिदेश की सभी जो बाइस हचार आठ सो बारा ग्राम पंचायतों के पचास जार से अधिक गिरामों को बिकास की मुकधारा से जोडने का लिया गया है. और इसमें एक बरस में सभी गिराम पंचयातों को गिराम पंचयात बिकास प्लान तयार किया गया है. बाराई सरकार द्वारा सौकषता सर्वेक्षन गिरामेट 1099 पसमी छेट अंतरगत सामिल राज्जों को मद्व प्यदेश को जो है तित्ती पुरुषका से सम्मानित किया गया है यह फैक्ट है दोस्तोओ यह भी आपका फैक्ट है यह effect है digital transformation in rural development category में e-governance digital transformation about 2019 से भी शमानित किया गया है दोस्तो अभी हाली में 4 दिवसिये the royal cuisine food festival का सुवारम कहा हुआ है अभी हाली में 4 दिवसिये the royal cuisine food festival का जो सुवारम हुआ है भै भोपाल में हुआ है मुखमंत्री कमलाज जी ने 26 दिसंबत 2019 को मद्पदिस में परेटन को बढ़ावा देने के लिए मिंटो हाल में 4 दिवसिये the royal cuisine food festival का सुवारम किया पसु जनगणना 2019 के अनुसार मद्पदिस में किस पसु की संख्या सबसे जादा है पसु जनगणना 2019 के अंतरगत बकरी जो पसु है उसकी जादा जो है वो संख्या है बहीं फैक्ट देखते हैं अलग जार चारजर नाम के टाइगर की याद में किस निशनल पार्ग में चारजर पॉइंट की नाम की जगए बनाई गई है तो वह बनाई गई है बादव गण में ठेंड के मौसम में होने वाली बारिस को मद्पदिस में क्या कहा जाता है जो अभी ठेंड के मौसम में जो बारिस हो रही है बरतमान में उसे कहते हैं माव ठा सांची इस दूप के उपर किस लिपी में लखा हुआ हुआ है यह ब्रहमा लिपी में ब्राम मी ही लिपी में लखा हुआ है दोस्तो मद्द पतिस खाज सुरक्षा दाल बितरन योजना लागो की गए यह जिसके अंतरगत चना की बितरन दर कितने पितीसत पिती किलो ग्राम की दर निधारत है यह जो धर निधारत है 27,37 की दर से पिती किलो ग्राम की दर से निधारत है पात्ता प्रती सदस एक किलो है एवं अधिक्तम चार किलो प्रती परिवार है दोस्तो अन्तोध है अन्य यूजना के अंतरगत कितने रुपए प्रती किलो की दर से एक किलो सक्कर प्रती महें प्रती परिवार मिलती है दोस्तो यह अन्तोध है अन्य यूजना जो मत्रती समें संचाले तो उसमें एक किलो सक्कर मिलती है जो भी BPL या कोई भी परिवार होता है तो उसे 20 रुपए की दर से मिलती है भी कंट्रोल की दुकान पर यानि जो खादंत की दुकान होती है उसमें जो सक्कर लेने जाते हैं गरीब लोग वो 20 रुपए की परिवार की दर से एक किलो शक्कर परिवार वितरन महां मार्च 2019 से प्रारम किया गया है जिस पर राश्रकारदवारा 3214 परिवार के मान से अनदान दिया जा रहा है दोस्तो इसके बाद हम बात करेंगे मत प्रदेश में 5.46 करोर हितिगराईयों को राश्टी एकास सुरक्षा दिनियम 2.13 के प्राबदानों की तहत रियायती दर पर रासन मोहिया कराने का काम रासरकार अवी बरतमान में कर रही है राश्टिय खा सुरक्ष अदिनियम 2013 के अंतरगत बर्स 2011 की जन संख्या अनुसर 75 फिस्दी आवादी 5 करोड 46 लाग को ही लावामित करने का प्रापदान है बर्स 2018 के अनुमारत जन संख्या 8 करोड 23 लाग हो गई है जिसका 75 प्रतिसत आवादी 6 करोड 17 लाग होती है इस परकार 71 लाग हित्गराईं को खादन आवांटर प्राप्त नहीं हो रहा है बर्तमान आवादी का 66 प्रतिसत लाग हित्गराईं को ही मिल पा रहा है जो कि अधिनियम के अनुसार 9 प्रतिसत कम है इन 71 लाग हित्गराईयों के लिए अतरिक्त खादत आवंटन करने की मांग भारत सरकार से जो है वो कर दी गई है हमारे मत्वधिश साशन द्वारा अनसुसित जनजाती बर्ग के बिद्धियातियों की पोश्ट मैट्रिक छादबती भुकतान प्रकिरिया की नीती निधारन के लिए किसकी अधिक्सता में समीती का जो है वो गठन किया गया है तो अपर मुख सचिब ये मोश्ट इंपूटन है दोस्तों ये अपर मुख जनजाती बर्ग के बिद्धियातियों की पोश्ट मैट्रिक छादबती भुकतान प्रिक्रिया की नीती निधारन के लिए समीती का गठन किया गया इसमें अपर मुख सचिब सावन प्रसासर को समीती का जो है वो अध्यक्ष बनाया गया है मद्ध प्रदिस में बिद्ध प्रदाय सम्मंदी सकायतों के निराकरण के लिए डायल हंड्रेट की तरच पर केंदी करत कॉल सेंटर शुरू किया गया है ये कॉल सेंटर किया गया है 1912 ये विद्धु बारा नग्याध फार के अडाल हंडीड इत्रच पर किया गया है विद्धु पर दाय संबनी सकायतों के निराकरण के लिए अभी हाली में रीडिंग मेरा थन का आयूजन के सहर में किया गया है Bhopal के भुपाल के सिवन सर्विसिस के लम्मे 26 दिसम्ब 2019 को 200 इवाउने 170-600 पेज की किताब जो है वो पढ़ी गई किस जिले के इदारत पुरा में उस जिले की पहली सास्की गौसाला का लोकारणपन किया गया है ये किया गया है खरगोन ये पहली सास्की गौसाला है इदारत पुरा में जो की लोकारणपन किया गया है निम्न मेंसे कौन से मद्वदिस से राज सवा सांसत का कारकाल 9 अपरेल 2020 को शमाप्त नहीं हो रहा है इसमें कौन से राज सवा सांसत है जिसका कारकाल 9 अपरेल 2020 को जो है समाप्त नहीं हो रहा है वो है विवेक तनखा जबकि दिगवजाई सिंग, प्रवादजा, सत्यनारे जायटिया इनका जो है वो कारकाल ये 9 अपरेल 2020 को समप्त हो रहा है तीन राज सभा सदस्वों के चौनाव में एक प्रतियसी की जीत के लिए कम से कम 58 बिदायकों की बोट की जरूरत होगी और कहा जा रहा है कि राज सभा सांसद जो है वो जोतरादित बनेंगे वो दिगवजाई सिंग रिपीट किये जा सकते हैं मद्द प्रदेश में पांच बर से या उस से पराणे बेफसायक बहानों के टेक्स कमर्सियल भीकल्स टेक्स में कितने प्रतिसत तक की चूट मिलेगी यह जो चूट है वै कम ही समय के लिए है 90 परतिसत की 90 परतिसत तक चूट मिलेगी अभी हाली में की है ये दस साल तक पराने पंजिकरत इसके अलागा दस साल तक के पराने पंजिकरत की चूट जो है वो दी जाएगी दोस्तो राजस्तरिय कहानी उत्सब 2019-20 का आउजन कहां किया जाएगा ये जो राज इस्तरी ये कहानी उत्सब है ये भोपाल में किया जा चुका है क्योंकि वीडियो दोस्तो लेट अप्लोड किया है हमने और राज इस्तरी ये कहानी उत्सब 2019-2020 गत सेक्षिक संस्थान परिसर गीता अंजली कॉलेज में 28-29 दिसंबर को आयजित किया जाएगा स्कूल सिक्षा मंतिरी डॉक्टर प्रभूराम चोधरी उत्सब के जो है वो मुख अत्ती होंगे मेरेट में खेली गई All India Inter University Bumen Boxing Championship में मत्पदिस राज बॉक्संग अकादमी के खिलाड़ी दिब्या परवार ने कितने किलोगराम भारबर्ग में शौन पदक जीता तो ये मेरत उत्तरपदिस के मेरत में खेली गई और मत्तरपदिस राजबॉक्संग अकादमी की जो खिलाड़ी है दिब्या पवार उन्होंने चववन किलोगराम केटेगरी में जो है वो शौन पदक गोल्ड पदक मतलब जीता उत्तरपदिस के मेरत में 19 से 25 दिसंबर 2019 तक खेली गई और इंडिया इंटर इनुवरिसिटी बूमेन बॉक्सिंग चेंपियंस में मत्तरपदिस राज बॉक्सिंग अकादमी की खिलाड़ी दिब्या पवार ने 54 किलोगराम भार बर्ग में शौन पदक जीता दीपाक बहीं दीपाक कुमारी ने 51 किलोगराम भार बर्ग में रज़त पदक जीता उत्तरपदिस के किस सहर में आउज़त अखिल भारती है आमंतरण इनामी महला होकी पितियुक्ता का खिताब मत्तरपदिस की टीम ने जीता तो ये दोस्तो अभी जी जासी कि रानी जासी सहर है उसमें आउज़त की गई थी उत्तरपदिस के जासी में 22 साखिता एक तक थी माहरास्ट को 2 जीरो से सखत देकर 2 लाक रुपे की पिताब ऑिल बाला खिताबी मुकाबला जितकर मत्तरण का परचम फेराया दोस्तो किलों के सहर मांडब गड़ में पांच दिवसी मांडू फेस्टिवल कब शुरू हुआ है जो मांडू उत्साब है बहे आपका 28 दिवसी मांडू फेस्टिवल अठाइस दिसंबद 2019 को शुरू हुआ जो एक जनवरी 2020 तक जो है वो चला दोस्तो संस्किर्टी मंति डॉक्टर बिजय लक्ष्मी सादो और प्रेटन मंति सुरेज सिंग बगेल ने फेस्टिवल का सुवारम किया इस बार यह फेस्टिवल खोजने में खोजाओ सोच पर आधारित है सरकार ने जै किसान फसाद रन माफी का दूसरे अचरन का सुवारम किस जले से किया है तो सरकार ने जै किसान फसाद रन माफी का दूसरे अचरन का जो अभियान का सुवारम किया है वै भिंडे जले से किया है भिंडे जले से किसानों की रन माफी की दूसरे अचरन की भोपाल की बड़ी जील के पास इस्थित बिरिज एवं रेटेनिंग बॉल पर कितने किलोग्राम छमता के सौर सहियत की स्थापना की गई है। मद्पदेश का कौन सा टाइगर रेजरब देश में सबसे अधिक सा का हरी घनत वाला पार्क है मानक टाइगर रेजरब है तो ये है पेंच टाइगर रेजरब है दोस्तो सबसे अधिक सा का हरी घनत वाला पार्क और इसमें देश का सबसे लोग प्री टाइगर रेजरब में स सामिल है इसमें रेजर्ब को अब तक कसारवदिक तीन करोड ग्यारा लाग पैतीस जार नौसो तेज रुपे का राजस जो हमें प्राप्त हुआ है उलिक नहीं है कि प्रेटन बरस उननीस सो संतानों एंठानों मात्र नोसो अठासी प्रेटन ने पहेंच टाइगर रेजर्ब कब रोण किया था इसमें से एक वी विदेशी प्रेटक शामिल नहीं था पैच टाइगर रेजर्ब को प्रेटन बरस 2010-11 में पूरे देश में प्रथम तता बरस 2014 में दूसरा इस्थान मिला है दोस्तों ये फेक्ट है मद प्रदिस के किस जिल्य में बास आधरत उद्दियों में पान्सो हेक्टिर में बास लगाया जाएएंगे मत्पदेश के जो है वो छिंदवाड़ा मत्पदेश के छिंदवाड़ा जिले में 500 हेक्टेर में बास लगाये जाएगे जून 2020 तक छिंदवाड़ा में 400 हेक्टेर बन भूमी 100 हेक्टेर राजस भूमी पर बास के पौदे रोपे जाएगे चिंदवाड़ा 500 हेक्टेर में बैंबूसा टोलड़ा प्रजाती का बास लगाया जाएगा डॉक्टर संजय सुकला संचालक मत्पदिस राजबास वसन के हैं आपके डॉक्टर संजय सुकला बासानिया परियोजना से कौन से जिले लावानवित होंगे बासानिया सचाई परियोजना से जो है वो डिंडोरी और मंडला जो है वो यह जिले लावानवित होंगे इसकी प्रिसास की सुईक्यति जारी कर दी गई है और राघवपूर परियोजना की जो सचाई चंता है सब्वीस हजार हेक्टेयर है इसका लावानबत जिला आपका जिला डिलोरी है वहीं बसानिया का सचाई समता आठ चार सो असी हेक्टेयर जिसका लावानबत जिला डिलोरी एवं मंडला है दोस्तों वहीं सक्कर परियोजना सचाई समता चौसट हजार हेक्टेयर इसमें लाव है दोस्तो अपर बेदा ये ये अपर बेदा सचाई पर्योजना है ये खरगोंज लेके जिरनिया तैसिल के गाम नेमती में है पर्योजना का नमाड किया गया है राज सहरी अजीब का मिसन ये उजना में बर्स 2019 में हिद्गराईयों का प्रिसीशन दिया गया है दोस्तो आपके MPPSC के जो है प्रैक्टिस हम कम ही अप्लोड कर पाए लेकिन अब जितनी ये टाइम बचा है आपका तो हम अधिक से अधिक जो है वो प्रैक्टिस अप्लोड कर करने की कौशिस करेंगे राज सहरी अजीब का मिसन ये उजना में बर्स 2019 में इत्गराईयों को प्रिसीशन दिया गया है तो यह जो यह दोस्तों डेटा वाले बहुत कोश्चन फच जाते हैं आप इने जो है यह लकी में ना लिया करें 5316 जो है राज सहरी अजीब का मिसन युजना में बरस दोहज़ रुन्वीश 2029 प्राइट के जा है कराया गया है योजना में 110 सहरों को क्रियान बंद की जा रही है अभी बरतमान में योजना उजला मुख्याला और एक लाक्षादिक जनसंख्या बाले बाले 55 नंगरिये निगायों में 133 आसरा मिस्तल संचालित किये जा रहे हैं राज सहरी जीब कमिसन योजना के इंतरगत इ जाती है मद्द्पदेस में बर्स 2018, 2019 अब्दी में 4 हज़ा 428 लगएक एक गईयों में कितने यूनिट बिजली का रकार्ट खपत दर्ज की गई है ये चार हज़ा 428 लगएक एक आईयों में जो है वो 928, 928 करोड 26 लाख जो है रकार्ट खपत दर्ज की गई है तीस्वी राष्टिय जूनियर एबं सब जूनियर कैनो इस्पूरेट चैंपेंसिप कायागए है तीसवी राष्टिये जूनियर एवं सब जूनियर केनो इस्परेट चेंपियसिप का आज़न किया गया है जो भोपाल में किया गया है भोपाल में आज तीसवी राष्टिये जूनियर एवं सब जूनियर केनो इस्परेट चेंपियसिप में मद्दपदीश में पहली बार किस सरकारी इस्पताल में लकवा ग्रस्त मरीज का सफल ऑपरेशन किया गया है। को दाहनी तरफ लकवा और बोले में तकलीब के कारण जवलपुर की नेताजी सुवास मेडिकल कॉलेज के सास्की चिक सालाएं बरती कराया गया था। दोस्तों और मद्पदेश सबसे पहले हम आपको बता दें कि अधिया वीडियो अच्छा लगता है तो आप लाइक जरूर कर दिया करें वैसे आपके द्वारा लाइक किया जाता है। तो मद्पदेश सरकार द्वारा अधिवक्ता दिवस के रूप में किस दिवस को मनाने करने लिया गया है। दो, तीन, चार दिसम्मर में से एक आंसर आपका सही है और इसका आंसर आपको कमेंट करके बताना है दोस्तों और हम आपको बता दें जो कि आपके MP Current Affairs है वो उसके सारे 2019 की जो MCQ Practice है वो हमारी वेब साइट पर अपलोड है और एक दो माहे के नहीं है वो जल्दी अपलोड ह हो जाएंगे मतलब पांच तारिक से पहले कर देंगे दोस्तों क्योंकि आपके MPPSC का पेपर है और हमारा जो एक मतलब एक जनवरी 2020 से है उसके भी आपको ऐसे MCQ Practice मिलते रहेंगे और हमारा यह वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धनवाद दोस्तों थैंक यू